हेलो दोस्तों, welcome to Decode Indian. आपको पता होगा कि अगर आपको अपनी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में बैंक से लोन लेना है तो आपको बैंक के पास अपना प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट जमा करना होता है। अब देखा ये जा रहा है कि जब कोई व्यक्ति लोन का full repayment कर देता है उसके बाद बैंक काफ़ी ज़्यादा समय ले लेती है इस प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट को रिलीज़ करने में, और इसी समस्या को दूर करते हुए आरबीआई के द्वारा responsible Lending के लिए गाइडलाइंस को इशू किया गया है, जिसमें आरबीआई ने बैंकों को कहा है कि लोन क्लोज होने के 30 दिन के अंदर वो प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट को रिलीज कर देगी। आप देख सकते हैं मिंट का आर्टिकल है ये, RBI issues guidelines for responsible lending sets 30 days limit to release property documents after loan closure. इसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए आरबीआई का सर्कुलर है ये, और इसी सर्कुलर के माध्यम से आरबीआई ने responsible Lending के लिए गाइडलाइंस को इशू किया है। तो इस गाइडलाइंस में कौन-कौन सी बातें कही गई हैं, उन्हीं बातों को इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखिए अभी क्या नियम है, तो अभी के नियम के अनुसार जितनी सारी भी Regulated Entities हैं, Regulated Entities क्या हो गई, बैंक, एनबीएफसीज, तो जो भी Regulated Entities हैं, अगर किसी व्यक्ति ने किसी Regulated Entities से प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में लोन लिया हुआ है और उसने लोन का full repayment कर दिया और उसका जो loan account है वो क्लोज हो गया, तो Regulated Entities के पास जो भी movable या फिर immovable property document होगा उस borrower का, वो उसको रिलीज कर देगा। लेकिन ऑब्जर्व ये किया जाता है कि Regulated Entities उन डॉक्यूमेंट को रिलीज करने में अलग-अलग practices को अपनाती है और जिससे कस्टमर्स के द्वारा काफ़ी ज़्यादा शिकायतें आ रही है। तो इसी समस्या को दूर करने के लिए और Regulated Entities के द्वारा जो Lending किया जाता है उसको थोड़ा responsible बनाने के लिए आरबीआई ने यहाँ पे डायरेक्शंस इशू किया है। तो देखिए सबसे पहले डायरेक्शन में क्या कहा गया है, सबसे पहले तो डायरेक्शन में कहा गया है कि Regulated Entities जब कोई व्यक्ति लोन का full repayment कर देगा या फिर उसका जो loan account है वो क्लोज हो जाता है सेटलमेंट के माध्यम से, तो उसके 30 दिन के अंदर उसके पास जो भी ओरिजिनल movable या फिर immovable property document होगा उसको वो रिलीज कर देगी। साथ ही में उसके द्वारा borrower की प्रॉपर्टी के ऊपर लीगल राइट क्रिएट करने के लिए जो चार्ज रजिस्टर्ड किया गया होगा किसी रजिस्ट्री के पास, उसको भी वो रिमूव कर देगी विद इन 30 डेज। तो सबसे पहली बात तो ये कही गई है। इसके बाद देखिए यहाँ पे कहा गया है कि borrower को विकल्प दिया जाएगा कि वो कहाँ से ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर सकता है। या तो वो बैंक का जो branch होगा जहाँ पे उसका loan account होगा वहाँ से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रिसीव कर सकता है, या फिर वो Regulated Entity के किसी दूसरे office से जहाँ पे डॉक्यूमेंट्स available है वहाँ से उसको कलेक्ट कर सकता है अपने preference के हिसाब से। तो दूसरा बात तो ये कहा गया है। और देखिए इसके अलावा यहाँ पे ये कहा गया है कि जो loan sanction letter होता है, जो लोन एग्रीमेंट लेटर होता है, उसमें ये बात मेंशन होना चाहिए कि लोन के full repayment के बाद borrower जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है उसको कहाँ से और कब रिसीव कर सकता है, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए।
इसके अलावा क्या कहा गया है, तो ऐसे केस में जहाँ पे borrower की मृत्यु हो जाती है या फिर जो joint borrower है उसकी मृत्यु हो जाती है, तो Regulated Entities के पास एक पूरा प्रोसीजर होना चाहिए कि किस तरीके से जो लीगल हायर्स रहेगा, जो borrower है जिसकी मृत्यु हो गई है उसका जो लीगल हायर रहेगा उसको किस तरीके से ओरिजिनल प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट रिटर्न किया जाए। और Regulated Entities के पास जो ये प्रोसीजर होगा उसको Regulated Entities को कहा गया है कि अपने वेबसाइट पे डिस्प्ले करने के लिए दूसरे सिमिलर पॉलिसीज़ के साथ। तो एक नियम ये हो गया। इसके बाद देखिए यहाँ पे कहा गया है वैसे केस में जहाँ पे 30 दिन से ज़्यादा का समय हो जाता है, जो लोन का repayment है वो हो गया या फिर जो loan account है वो क्लोज हो गया और उसका 30 दिन से ज़्यादा भी हो गया, लेकिन Regulated Entities के द्वारा जो ओरिजिनल property document है वो रिलीज़ नहीं किया गया या फिर Regulated Entity ने ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाया जो चार्ज उसके द्वारा क्रिएट किया गया था किसी रेलेवेंट रजिस्ट्री के पास उसको रिमूव करने के लिए, तो ऐसे केस में Regulated Entities को borrower को बताना पड़ेगा कि ये डिले क्यों हो रहा है, डिले के पीछे रीज़न क्या है। और देखिए अगर Regulated Entities यहाँ पे गिल्टी पाया जाता है तो Regulated Entities को borrower को कंपनसेट करना पड़ेगा। जो डिले होगा तो हर दिन उसको पाँच हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, मतलब कि तीस दिन के बाद जितने दिन भी डिले करेगा Regulated Entities हर दिन का उसको पाँच हज़ार रुपये पे करने पड़ेगा borrower को, ये यहाँ पे कहा जा रहा है। इसके बाद देखिए वैसे केस में जहाँ पे Regulated Entities के पास जो ओरिजिनल property document होगा वो लॉस हो गया है या फिर डैमेज हो गया है, तो Regulated Entities borrower को गाइड करेगा कि किस तरीके से वो डुप्लीकेट जो ओरिजिनल, डुप्लीकेट जो property document है उसको रिसीव कर सकता है और इस पूरे प्रोसीजर में जो भी खर्च आएगा उसको भी Regulated Entities को ही बियर करना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए जो एडिशनल तीस दिन का समय है वो दिया गया है Regulated Entities के लिए, तो अगर यहाँ पे डिले के लिए पेनल्टी कैलकुलेट होगा तो वो तीस दिन के बाद से कैलकुलेट होगा। तो ये सारी बातें थी जो सर्कुलर के अंदर कही गई थी। अब देखिए ये जो सारा डायरेक्शन था वो किसके किसके ऊपर लागू होगा, तो जितनी सारी भी कमर्शियल बैंक्स हैं including small finance bank, regional rural bank, payment bank के ऊपर ये जो डायरेक्शन है ये लागू नहीं होगा। इसके अलावा लोकल एरियाज बैंक, जो प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, N B F Cs, asset reconstruction companies, तो इन सब के ऊपर डायरेक्शन लागू होगा। और ये जो डायरेक्शन है वो कब से प्रभावी हो जाएगा, तो एक दिसंबर 2023 से ये प्रभावी हो जाएगा। अगर हम बात करें कि किस किस एक्ट के तहत इन डायरेक्शंस को इशू किया गया है, तो सबसे पहले तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, इसके अलावा reserve bank of India act 1934, इसके अलावा नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट 1987, तो इन सब एक्ट के तहत जो डायरेक्शंस है वो आरबीआई के द्वारा इशू किया गया है। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। जो भी पॉइंट को हमने डिस्कस किया है वो आपको समझ में आ गया होगा। Thank you for watching.